हेलो एंड वेलकम, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त अंकित जौनपुर से। स्टूडेंट बता दें कि यदि आपने हमारा WhatsApp group ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की गई लिंक से जाएँ और WhatsApp group को ज्वाइन करें ताकि परीक्षा के समय हम आपकी विशेष तरह से तैयारी करा सकें। हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत करते हैं study power point की एक नए वीडियो में। स्टूडेंट आज हम आपके लिए लेकर आए हैं applied physics second lesson one है। लेसन वन का नाम क्या है? तरंग गति और इसके अनुप्रयोग, wave motion and its applications. Polytechnic second semester for all branch and class twelfth, यानी किसके लिए पढ़ाई जा रही है, ये वीडियो बनाई जा रही है polytechnic second semester and class twelfth वालों के लिए है। मतलब इसके पॉलिटेक्निक के सभी ब्रांचों के लिए सेकंड सेमेस्टर में जो पढ़ी जाती है और क्लास ट्वेल्थ यानी क्लास ट्वेल्थ में ऐसी टॉपिक मिलती हैं। यदि क्लास ट्वेल्थ वाले इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी अंत तक वीडियो को देखते रहें। स्टूडेंट बता दें कि यह वीडियो की जो पार्ट नंबर है यह पार्ट नंबर ट्वेल्व है। इससे पहले इलेवन पार्ट बना दिए गए, नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज के हम अपने टॉपिक पर बात करते हैं। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है, हम चार टॉपिक पर बात करें, बहुत छोटी सी टॉपिक्स हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार पाँच मिनट की वीडियो, चार से पाँच मिनट की वीडियो होगी या उससे कम ही होगी। तो बस सीधे सीधे बात करते हैं। टॉपिक आज का हमारा क्या है? ध्वनि का परावर्तन, reflection of sound, refraction of sound, ध्वनि का अपवर्तन, ध्वनि का अवशोषण, ध्वनि के अपवर्तन के प्रभाव, यानी सिर्फ इन हम चार टॉपिकों पर बात करने वाले हैं। तो बस यार ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, तो बता दूं चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया गया है, क्योंकि मैं इसी तरीके से आप सभी के लिए वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में, अपने मतलब जो हमने टॉपिक्स लिया था। अब आते हैं सीधे टॉपिक पर तरफ बात करते हैं। देखिए हमने क्या दिखा यहाँ पर, ध्वनि का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्या होता है परावर्तन, अवशोषण, अपवर्तन और कुछ के बारे में जो सभी चीज़ें हैं हम उनके बारे में आज जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बताते हैं आपको ध्वनि का परावर्तन क्या होता है, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। देखिए जब ध्वनि किसी सतह से टकराती है तो ध्वनि का परावर्तन होता है। क्या होता है? जब कोई ध्वनि किसी सतह से टकराएगी तो उसका परावर्तन होता है। बस सीधे सीधे बस कह दीजिए, और कोई इसमें करने वाला बात नहीं है। तो ध्वनि का परावर्तन होता है। तो एक लाइन में इसकी परिभाषा हो गई। अब इसी तरीके से क्या होता है, जैसे प्रकाश का होता है वैसे ध्वनि का भी होता है, इसमें भी गुण वगैरह होते हैं। अब देखिए अगला क्या है, ध्वनि का अवशोषण। क्या होता है ध्वनि का अवशोषण गाइस? देखिए ध्वनि का वह भाग, ध्वनि का वह भाग जो किसी तल के पदार्थ के द्वारा, ध्वनि का वह भाग जो किसी तल के पदार्थ के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, अवशोषित ध्वनि कहलाती है। ध्वनि का अवशोषण किस प्रकार के, यानी जब किसी सतह पर ध्वनि पड़ेगी उसका कुछ भाग उस सतह द्वारा अवशोषित कर लिया जाएगा तो उसे क्या कहेंगे, अवशोषित ध्वनि कहलाती है। तो देखिए ध्वनि का अवशोषण के बारे में हमने जान लिया। अब क्या जानेंगे, ध्वनि का अपवर्तन क्या होता है, रिफ्रैक्शन ऑफ साउंड। ध्वनि का अपवर्तन किस तरीके से होता है, जैसे प्रकाश का अपवर्तन तो उससे ध्वनि का भी होता है। तो चलिए ध्वनि के अपवर्तन के बारे में जानते हैं। ध्वनि का वह भाग जो किसी तल को पार कर जाता है, ध्वनि का वह भाग जो किसी तल को पार कर जाता है, पारगमित या पारगमित अथवा अपरिवर्तित ध्वनि कहलाता है। या उसको क्या कहेंगे, जो ध्वनि हमारी उसके बाद मिलेगी तो तल को हमारे पार कर जाएगी सतह को, पारगमित अथवा अपरिवर्तित ध्वनि कहलाता है। तथा इस क्रिया को, तथा इस क्रिया को ध्वनि का परावर्तन कहते हैं। इस क्रिया को क्या कहेंगे, ध्वनि का परावर्तन कहते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके बारे में देख लिया, इस क्रिया को ध्वनि का, यहाँ पर परावर्तन नहीं रहेगा, अपवर्तन रहेगा। यहाँ पर, यहाँ पर क्या रहेगा, अपवर्तन, अपवर्तन रहेगा, बस कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं, अपवर्तन कर लीजिएगा। हाँ, लिखने में कभी-कभी हो जाती है गलती गाइस। तो ध्वनि का अपवर्तन, तो अपर मतलब सिंपल से परिभाषा देखिए, तल से टकराएगा तो उसके पार भी कर जाता है, तो इस, इस दशा में क्या होती है, ध्वनि अपरिवर्तित ध्वनि कहते हैं। तथा इस क्रिया को क्या कहेंगे, ध्वनि का अपवर्तन कहते हैं। अब चलिए इतना चीज़ हम जान लिए, अब इसके बारे में थोड़ा और कुछ जानते हैं। देखिए, अपवर्तन एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम में ध्वनि की चाल में भिन्नता के कारण उत्पन्न होता है। यानी ध्वनि की चाल बदल जाती है यदि एक माध्यम से दूसरे, यानी दीवार को जब पार करके जाती है तो यहाँ पर बदल जाती है, उसकी भिन्नता के कारण उत्पन्न होता है। ऐसा ध्वनि के गमन, ऐसा ध्वनि के गमन पथ का माध्यम बदलने, बदलने पर होता है। यानी एक बार जैसे प्रकाश जाता है हमारा सघन से विरल में, विरल से सघन में, तो वही समझ लीजिए कुछ मेथड वैसा ही है, जाती है तो बदल जाती है उसका मान। अब क्या होता है इसके बाद, ध्वनि के अगली जो हमारी चौथी हेडिंग क्या थी, हमने बताया था आपको, ध्वनि के अपवर्तन का प्रभाव। यानी क्या प्रभाव, आपको का, काफ़ी चीज़ दिया गया आपके बुक में, लेकिन मैं शॉर्ट कट मतलब एकदम अच्छे से और छोटे में भी बता देता हूँ याद करने की क्या ट्रिक है। देखिए ध्वनि के अपवर्तन का प्रभाव क्या है, अपवर्तन में ध्वनि की आवृत्ति, अपवर्तन में क्या होती है, ध्वनि की आवृत्ति अपरिवर्तित तथा तरंगदैर्ध्य परिवर्तित है। यानी जब अपवर्तन कहीं पर ध्वनि का होगा तो वहाँ पर ध्वनि की आवृत्ति नहीं बदलती है, लेकिन तरंग दैर्ध्य सिर्फ बदलता है। तो इतने चीज़ें के बारे में जान गया। अब देखिए ये फिगर जो बना है, चार फिगर, इसके लिए मैं फिगर में ही सब कुछ लिख डाला, इसलिए मैं आपको समझा दूंगा। फिगर में फिगर याद रहेगा तो वहाँ भी आसानी से लिख सकते हैं यदि पेपर में आता है तब, हालांकि ये आता तो नहीं है, फिर हाँ हो सकता है गाइस क्या आ जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो चलिए दूसरे के बाद बात करते हैं। तो क्या है, ग्रीष्म काल में ध्वनि, ग्रीष्म काल में जो होती है ध्वनि बहुत दूर तक सुनाई नहीं देती। ग्रीष्म काल में ध्वनि बहुत दूर तक सुनाई नहीं देती। अब देखिए कैसे नहीं सुनाई देती, हम इस फिगर के माध्यम से समझते हैं। पहली कंडीशन देखिए, ये हमारा मतलब इस तरह जो नीचे का ये तल है, पृथ्वी तल दिखाया गया यहाँ तक, ये जो नीचे वाला ये सब है। अब देखिए तल गर्म है और इधर से हमने ध्वनि को तेजी से, कोई आदमी खड़ा है, सोर्स है, वो बोला तो ध्वनि क्या होगी, ऊपर चली जाएगी। क्या होगी गाइस, ऊपर चली जाएगी। दूसरे में हमने क्या दिखाया कि तल जो हमारा ठंडा है, यहाँ से कोई सोर्स है बोलने वाला, वहाँ से बोला तो ध्वनि तल द्वारा आकर्षित की जाएगी। तो ये दो चीज़ें कंडीशन हो गई। अब क्या होगा, अगर वायु, अगर वायु की दिशा में ध्वनि को बोला जाए, अगर वायु की दिशा में ध्वनि निकाली जाए तो काफ़ी दूर तक वह पृथ्वी तल के नीचे ही जाती है, काफ़ी दूर तक पृथ्वी के नीचे ही मतलब सुनाई देती है, बहुत दूर तक वायु की दिशा में। अगर वायु के विपरीत दिशा में ध्वनि निकल जाए तो क्या होगा, ध्वनि तुरंत ऊपर उठ जाएगी। तो चार चीज़ों के बारे में हमने आसानी से एक ही में सब कुछ समझ डाला। तो कितना अच्छा तरीका है याद करने का, यही सब है। तो आज के वीडियो में हमने क्या क्या जाना, आज के वीडियो में देखिए हम लोगों ने जो जाना पहला टॉपिक हमने जाना ध्वनि का अपवर्तन क्या होता है, परावर्तन क्या होता है, अपवर्तन क्या होता है, अवशोषण क्या होता है, ध्वनि के अपवर्तन के प्रकार। तो आज इस चार टॉपिक पर जाना, जाना वीडियो के। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को यार जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी निशान जरूर दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसा वीडियो लेकर आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके यहाँ इस तरीके की वीडियो बनाई जाती है पॉलिटेक्निक सेकंड में, वो भी आए अपने नॉलेज को पावरफुल बनाए ताकि उनके सेकंड सेमेस्टर में बैक वगैरह ना आए, अच्छे खासे मार्क्स हासिल कर सकें। तो यार वीडियो कहीं पर एंड करूँगा, मिलूंगा इसकी नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।